नमस्कार, Hindi Learning चैनल में आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका लेकर आई है SANSKRIT Nikita Class 8 की बुक का चैप्टर 7। जी हाँ, SANSKRIT Nikita बुक जिनके भी पास है, फटाफट से वो बच्चे क्लास 8 के ओनली स्टूडेंट्स 7 चैप्टर पढ़ाने जा रही हूँ बेटा। फटाफट से एक्सप्लेनेशन को इजी वे में समझ लीजिए। इस पार्ट में आपको बुक एक्सरसाइज पूरी सॉल्व करके मिली हुई है, लेकिन चैप्टर को समझना बहुत ज़रूरी है। चलिए फटाफट से देरी किए बिना पाठ को शुरू करती हूँ। स्त्री शिक्षा सप्तम पाठ है। शिक्षा से मनुष्य में अपने कर्तव्य और अकर्तव्य का ज्ञान होता है। शिक्षा से ही मनुष्य शुभ कर्म करता है और अशुभ कर्म त्यागता है। माता ही उसके विवेक, बुद्धि, अस्तित्व और प्रकृति की प्रथम पाठशाला है, अतः उसका शिक्षित होना आवश्यक है। इकारांत स्त्रीलिंग का प्रयोग करते हुए इस पाठ में बालिका शिक्षा पर विचार किया गया है। यानी कि इस पाठ में आपको वर्ड्स मिलेंगे इकारांत स्त्रीलिंग के। इकारांत मतलब जैसे नदी लिखा है तो नदी में बड़ी ई की मात्रा आ रही है ना, तो बड़ी ई हो गया इकारांत स्त्रीलिंग। स्त्री लिखा है तो स्त्री में भी बड़ी ई की मात्रा है, तो वो भी इकारांत स्त्रीलिंग है। चलिए फटाफट से स्त्री शिक्षा पाठ पढ़ते हैं। स्त्री नाम कृते शिक्षाया महती आवश्यकम वर्तते। स्त्री नाम मतलब स्त्रियों के लिए, शिक्षाया यानी कि शिक्षा, महती बहुत, आवश्यकम वर्तते आवश्यक होती है, तो स्त्रियों के लिए शिक्षा बहुत आवश्यक होती है। एतस्मात् कारणात् ता एव समय प्राप्ते मात्रो भवन्ति। एतस्मात् मतलब इस, कारणात् मतलब कारण से, ता एव वे ही, समय प्राप्ते मात्रो भवन्ति समय से यानी कि शिक्षा प्राप्त कर बाद में वो माता बनती है। यथा पुरुषीय शिक्षा श्रेयस्करी वर्तते। यथा मतलब यद्यपि या फिर जैसे भी, लेकिन वो लगता है अकॉर्डिंग टू सेंटेंस, ठीक है। यहाँ पर यद्यपि लगेंगे, लगाएंगे। यथा पुरुषीय शिक्षा श्रेयस्करी वर्तते, यद्यपि पुरुषों की शिक्षा श्रेयस्करी मतलब श्रेष्ठ होती है, तथैव तब भी स्त्रीभ्यो अपि शिक्षाया महती आवश्यकम वर्तते, तब भी स्त्रियों की शिक्षा बहुत आवश्यक होती है। यथा मातृभवती जैसी माता होती है, तथैव संतति भवंती संतान भी वैसी ही होती है, जब वैसी ही संतान भी होती है। यदि मातरो अशिक्षिता विद्याशून्याः कर्तव्य ज्ञानहीनाश्च सन्ति, यदि माता शिक्षा विहीन यानी कि अनपढ़ यानी कि अशिक्षित, ज्ञान विहीन, विद्या शून्य ज्ञान विहीन और कर्तव्य ज्ञान नहीं नाश्च कर्तव्य के ज्ञान से युक्त नहीं है, तरही पुत्रा तो उसके पुत्र, पुत्राश्च और पुत्रियां, तथैव विद्या ग्रास्ता कुशल कुशलता रहिता च भविष्यन्ति, तो उसके पुत्र और पुत्रियां उन्हीं के जैसे अनपढ़ एवं क्या रहेंगे, अकुशल, कुशलता रहित होंगे। भविष्यन्ति कौन सा टेंस है, फ्यूचर टेंस है, ओके, तो होंगे। नेक्स्ट पैराग्राफ, यदि नार्या शिक्षिता सन्ति, अब बताया कि यदि नारी शिक्षित है, यदि नारियां शिक्षित हैं, तर्हि ता सब पुत्राणां पालने रक्षणे शिक्षणादिकं सम्यक रूपेण करिष्यन्ति, तो वे अपनी संतान का पालन करने में, या लालन पालन या फिर उनकी रक्षा, शिक्षणादिकम सम्यक रूपेण करिष्यन्ति, तो वे अपनी संतान का लालन पालन शिक्षा आदि ठीक रूप से समय के अनुसार ठीक रूप से करेंगी। ठीक है, असीमन प्रकारेण, इस प्रकार, तासाम संतति, उनकी संतान, विद्यायुक्ता, विद्या से युक्त यानी कि पढ़ी लिखी, हष्टपुष्टा सद्गुणोपेता च भविष्यन्ति, हष्टपुष्टा मतलब हष्टपुष्ट, चुस्त दुरुस्त, हेल्दी एंड फिट, और सद्गुणोपेता मतलब अच्छे गुणों से संपन्न, भविष्यन्ति होंगी। अतएव, अतः या इसलिए या इस प्रकार, महानिर्वाण तंत्रे अप्युमस्ति कन्या अपेव लालनीय शिक्षणीय प्रयत्नतः। अतएव यानी कि अतः, महानिर्वाण तंत्रे मतलब तंत्र में, अप्युमस्ति कहा गया है, क्या कहा गया है, कन्या पेव, कन्या ही पालनी चाहिए और शिक्षणीय प्रयत्नता और प्रयत्न करके उसे शिक्षित करना चाहिए। नेक्स्ट पैराग्राफ, विवाहे संजाते कन्या कन्याः एव गृहस्थाश्रमे प्रविशन्ति। विवाहे संजाते, विवाह हो जाने पर, कन्याः यानी कि बहुवचन कन्याएं, गृहस्थाश्रमे गृहस्थाश्रम में प्रविशन्ति प्रवेश करती हैं। यदि विद्वान पुरुषस्य स्त्री विद्या शून्य भवति, यदि विद्वान पुरुष की पत्नी क्या है, विद्या से विहीन, विद्या शून्य, विद्या से रहित होती है, विद्याया अभावात स्त्री स्वीक्यम कर्तव्यम ना जानाति, विद्या के अभाव में वह स्त्री अपने कर्तव्य को नहीं जानती, अतएव इसलिए बहवो रोगा व्याधयश्च तत्र स्थानम कुर्वन्ति, इसलिए वहां बहुत से रोग एवं परेशानियां रहती हैं। अतः स्त्रीणामपि शिक्षा पुत्राणाम शिक्षावदेव आवश्यकम वर्तते। अतः मतलब इस प्रकार, जा अतः स्त्रीणामपि स्त्री शिक्षा भी, स्त्रीणाम शिक्षा अपि तो स्त्री शिक्षा भी, पुत्राणाम शिक्षावदेव पुत्रों की शिक्षा की तरह आवश्यकम वर्तते आवश्यक है या आवश्यक होती है।
स्त्रियां मातृशक्ति प्रतीक भूता संति, स्त्रियां जो हैं वो मातृशक्ति की प्रतीक है। अतस्तासाम सदा सम्मान करनीय, अतः उसका सदैव, उनका सदैव सम्मान करना चाहिए। जसिमन देशे समाजे च स्त्रीणाम आदरो भवति, जिस देश में और समाज में स्त्री का आदर होता है, स देश है वह देश, समाज और समाज, च लिखा है ना, चोन्नतिम, च उन्नतिम, दो वर्ड से मिलकर बना है, च प्लस उन्नतिम, वह देश और समाज उन्नति प्राप्त, प्राप्नुता मतलब प्राप्त करता है। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता इति, ये श्लोक आपने बहुत बार सुना होगा। यहाँ नारी की पूजा होती है वहाँ देवताओं का वास होता है। अतः इसलिए देशस्य समाजस्य चोन्नते श्रीवृद्धे च स्त्री शिक्षा अत्यंतम आवश्यकम वर्तते। अतः मतलब अतः देश और समाज के उत्थान और वृद्धि के लिए स्त्री शिक्षा या नारी शिक्षा अत्यंत आवश्यक है। ये हो गया आपके पाठ की एक्सप्लेनेशन। आई थिंक आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर कुछ छूट भी गया होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये शब्दार्थ दिए गए हैं, इन्हें अच्छे से देख लीजिए। शब्दार्थ के बाद आपके पेज पर कुछ बचे हुए शब्दार्थ के साथ साथ समरनीयम यानी कि दो विभक्ति रूप दे दिए गए हैं। नदी इकारांत स्त्रीलिंग का रूप दे दिया गया है और स्त्री जिसका अर्थ होता है महिला, उसका इकारांत स्त्रीलिंग का रूप दे दिया गया है। तो आपको ये दोनों अच्छे से याद करने हैं, ओके? क्योंकि अगर एक्सरसाइज में कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएं तो आप फटाफट से इन दोनों के आधार पर क्वेश्चन के आंसर देने के काबिल हो जाओगे। ओके स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट। ये आपको मैंने रिटर्न में एक्सप्लेनेशन भी प्रोवाइड करवा दी है, यानी कि अगर कुछ छूट गया है सुनने में तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, और अब अगर आपको कॉपी पर भी लिखना है तो आप देखकर लिख सकते हैं। आगे बढ़ती हूँ एक्सरसाइज की तरफ। आपकी एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन दिया है, कस्मात् कारणात् स्त्रीणां कृते शिक्षाया महती आवश्यकता अस्ति। किस कारण से स्त्रियों के लिए शिक्षा बहुत आवश्यक है? तो ये आपके लिए क्वेश्चन है। तो स्त्रियां समय प्राप्ते मातरो भवन्ति, स्त्रियां जो हैं वो क्या करती हैं? शिक्ष-, स्त्रियों के लिए शिक्षा बहुत आवश्यक है, इस कारण से शिक्षा प्राप्त करने के बाद वो माता बनती हैं। इसी कारण से स्त्रियों के लिए शिक्षा जो है वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यदि मातरो अशिक्षिता विद्या शून्य कर्तव्य ज्ञानहीनाश्च भविष्यन्ति तर्हि तस्य संतति कथम भविष्यति। अगर माताएं ही अनपढ़ होंगी, विद्या से विहीन होंगी, कर्तव्य का ज्ञान नहीं होगा उन्हें, तो उनकी संतान कैसे होगी? वो भी वैसी होगी। तथैव तस्य संतति विद्याग्रस्ता कुशलता रहिता च भविष्यन्ति, उनकी संतान भी वैसी ही होगी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि मातृ शिक्षिता भविष्यति, अगर माता पढ़ी लिखी है तो उनकी संतान कैसे कार्य करेगी? तो आपको आंसर दे दिया गया है, उनकी संतान विद्या युक्ता होगी, हष्टपुष्टा सद्गुणोपेता च भविष्यन्ति। विवाहे संजाते, विवाह होने पर कन्या कहाँ प्रवेश करती है? जी हाँ, गृहस्थाश्रम में प्रवेश करती है। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते तत्र के रमन्ते, यहाँ नारी की पूजा होती है वहां कौन निवास करता है? देवता। ओके, आपका आंसर है देवता। रिक्त स्थानों की पूर्ति तो बच्चे खुद ही कर लेंगे। राइट स्टूडेंट्स, Hindi समझा देती हूँ। स्त्री नाम कृते महती आवश्यकम वर्तते, कहते हैं स्त्रियों के लिए क्या बहुत जरूरी है? तो आंसर है शिक्षाया। यथा भवती, यथा जहां पे माता क्या होगी, यहाँ पर होती है, कौन होती है? माता। तो यहाँ पर आंसर दे दिया गया है यथा मातृ भवती तथैव संतति भवंती, वहां संतान होती है, जहां माता होती है वहां संतान होती है। कन्या अपेव शिक्षणीय प्रयत्नतः, कहता है कन्या का लालन पालन शिक्षा जो है वो क्या है, जरूरी है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ओके, विद्याया अभावा, विद्या के अभाव में, विद्या की कमी से स्त्रियां अपने कर्तव्य को नहीं जान पाती हैं, तो यहाँ पर कर्तव्य आ जाएगा। अतः बहुत से रोगों, बहुत से जो रोग है वह आदर्श तत्र स्थानम कुर्वन्ति, वहाँ बहुत से रोग, वहाँ बहुत सी परेशानियां होती हैं। अतः देशस्य, इसलिए देश और समाज की उन्नति के लिए, उसकी वृद्धि के लिए स्त्री शिक्षा अत्यंत आवश्यक है। ओके स्टूडेंट्स, नीचे अधोलिखिता नाम वाक्य नाम संस्कृत अनुवाद। अब संस्कृत में अनुवाद करना है, स्त्रियों की शिक्षा अति आवश्यक है। स्त्रियों की शिक्षा यानी कि स्त्री नाम कृते शिक्षाया अति आवश्यक, मतलब अति का मतलब महती, आवश्यक का मतलब आवश्यकम, है का मतलब वर्तते। स्त्री नाम कृते शिक्षायाः महती आवश्यकम वर्तते। जैसी माता होगी वैसी संतान रहेगी। यथा मातरो भविष्यन्ति तथैव संतति भविष्यन्ति। पुत्रों के पालन में यानी कि पुत्राणाम पालने माता का स्थान, मातृनाम प्रथम स्थान है अस्ति, प्रथम स्थानम अस्ति। यदि पुरुष विद्वान और शिक्षित, सॉरी, यदि पुरुष विद्वान और स्त्री अशिक्षित है, यदि मतलब चेत, पुरुष मतलब पुरुष, विद्वान के साथ विसर्ग लग जाएगी, स्त्री लिखकर और को हम बाद में च लिखेंगे, अशिक्षित का मतलब अब अशिक्षिता लिखेंगे और है का अस्ति लिखेंगे। ऐसा दाम्पत्य जीवन सुखकर नहीं होता, एतादृश दाम्पत्य जीवनम सुखकरम ना भवति। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित शब्दों की वाक्य रचना संस्कृत में करनी है, यानी कि make the sentences, frame the sentences. स्वपुत्र नाम तर्हि ता स्वपुत्राणां पालने रक्षणे शिक्षणादिकम करिष्यन्ति। तभी तो अपने पुत्रों के पालन और रक्षा में शिक्षा जो है वो इंपॉर्टेंट रहती है, है ना। अभावात विद्याया अभावात स्त्री स्वकीयं कर्तव्यम न जानाति। विद्या के अभाव में स्त्री अपने कर्तव्य को नहीं जानती। अविद्याग्रस्ता अविद्याग्रस्ता कुशलता रहित भविष्यन्ति। सद्गुणोपेता तासाम संतति विद्या युक्ता सद्गुणोपेता च भविष्यन्ति। वही लाइंस है, अगर एक बार क्वेश्चन भी याद कर लेंगे तो आप मेक द सेंटेंसेस में भी वही लाइंस लिख सकते हैं। श्री वृद्धे देशस्य समाजस्य चोन्नते श्री वृद्धे स्त्री शिक्षा आवश्यकम वर्तते। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव। वाक्य दिया है जिसमें से विशेषण और विशेष्य अलग करना है, एडजेक्टिव अलग करना है। महती का मतलब होता है बहुत, अब बहुत जो है वो तो एडजेक्टिव ही है, यानी कि महती विशेषण हो गया और विशेषण का विशेष्य क्या है यहाँ पर, आवश्यकम। ओके, नार्या शिक्षिता संति, अब पढ़ा लिखा होना वो तो एडजेक्टिव है, शिक्षिता हो गया आपका विशेषण और नार्या हो गया विशेष्य। शिक्षा श्रेयस्करी भवती, अब श्रेयस्करी तो एडजेक्टिव है और किसके बारे में बात हो रही है, शिक्षा के बारे में, तो शिक्षा हो गया विशेष्य। जथा माता तथा संतति, तो जथा और तथा दोनों हो गए विशेषण, और माता और संतति, माता और संतान के बारे में ही तो बात हो रही है, वो विशेष्य हो गए। सबकीयम कर्तव्यम, सबकीयम विशेषण और कर्तव्यम हो गया विशेष्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका विभक्ति और वचन पहचाननी है स्टूडेंट्स। महानिर्वाण तंत्रे, अब रामे लिखते हो आप, रामे सप्तमी विभक्ति एक वचन है, उसी प्रकार ये महानिर्वाण तंत्र है, सप्तमी विभक्ति एक वचन। विद्याया, विद्याया रमा की विभक्ति चलेगी ना स्त्रीलिंग, क्योंकि विद्या में बड़े आ की मात्रा है तो स्त्रीलिंग की विभक्ति चलेगी। रमा रमे रमा रमाम रमे रमा रम्या रमाभ्याम रमाबी रमाई रमाभ्याम रमाभ्य, उसके बाद रमाया, यानी कि पंचमी और षष्ठी में यही चलता है और एक वचन आ जाएगा। नार्य प्रथमा विभक्ति है, एक वचन है। संतति भी प्रथमा विभक्ति एक वचन है। विवाहेशु यह सप्तमी विभक्ति बहुवचन, जब आप रामेशु लिखते हो तो सप्तमी विभक्ति बहुवचन में आता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित धातु रूपों के लकार पुरुष और वचन लिखने हैं। सबसे पहले है वर्तते, वर्तते में लकार लिखा है, लकार नहीं, यहाँ पे लट आना है, लकार तो ऊपर लिखा गया है ना, यहाँ पर आप लिखेंगे लट, प्रेजेंट टेंस है ये। लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। भवती भी लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन है। प्रविशंति लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन। करिष्यन्ति, अब बीच में आधा षटकोण वाला लग गया, फ्यूचर टेंस आ गया, ललित लकार प्रथम पुरुष बहुवचन। कुर्वन्ति लट लकार का है, प्रथम है, प्रथम पुरुष बहुवचन। ओके, कैसे पता है आपको? करोति कुरुता कुर्वन्ति लिखते हो ना, उसी प्रकार प्रथम पुरुष बहुवचन। अब इकारांत स्त्रीलिंग स्त्री शब्द के तृतीय और षष्ठी विभक्ति के रूप आपकी बुक में ही दे रखे हैं, फिर भी आपको नीचे मैंने प्रोवाइड करवा दिए हैं, ये दोनों रूप आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। पूरी की पूरी विभक्ति आपकी बुक में दे रखी है, पहले आप अच्छे से याद कीजिए, फिर यहाँ पर फिल कीजिएगा। उसी प्रकार नदी शब्द की चतुर्थी और षष्ठी पूछी गई है, इसी प्रकार आप याद करके यहाँ पर लिख लीजिएगा। बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए हैं आपसे।
उन्होंने कहा कि फिलिंग इन द ब्लैंक शिक्षाया महती आवश्यकम वर्तते, शिक्षा बहुत आवश्यक है। पुरुषा नाम, बालका नाम, स्त्री नाम, पशु नाम, तो स्त्रियों के लिए स्त्री नाम राइट ऑप्शन। स्त्रियों मातृशक्ति प्रतीक भूता, स्त्रियां मातृशक्ति की प्रतीक हैं, तो संति तो नहीं आएगा। स्मय, संति, स्मय, अस्ति, स्तय, चार ऑप्शन दी हैं। संति is the right option, sorry, क्योंकि स्त्रियां बहुत सारी हैं, बहुवचन है। जो चार ऑप्शन आपको दिए हैं उसमें से पहला ऑप्शन आपका राइट आंसर रहेगा संति। ओके स्टूडेंट्स, ये था स्त्री शिक्षा चैप्टर क्लास 8 का। कैसा लगा लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, comment करना बिल्कुल मत भूलिएगा अगर कोई कंफ्यूजन रह जाती है चैप्टर में तो। और मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको पता ही है क्या करना है, सब्सक्राइब करना है। अगर आपको पहले इस क्लास 8 के और भी चैप्टर्स देखने हैं तो उसकी प्लेलिस्ट मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा। जितने भी चैप्टर ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ मैं, वो सारे आपको इस वीडियो में दिख जाएंगे। और ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त को आप सबको पता चल गया होगा कि संस्कृत दिवस पर एक मैं वीडियो प्रस्तुत करने वाली हूँ। वो सारे बच्चों से मेरी रिक्वेस्ट है कि ट्वेंटी सेकेंड अगस्त की वीडियो को ज़रूर देखना है आप सबको, और मुझे ज़रूर बताइएगा कि वो वीडियो आपको कैसी लगी। Okay okay students, good bye everyone.